हेलो दोस्तों, अगर आप भी share market में intraday trading करते हो या फिर करना चाहते हो तो आज का वीडियो आप सभी के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि आज के इस वीडियो में आप लोगों को इंट्राडे लेवल पे मार्केट के डायरेक्शंस को प्रेडिक्ट करने का एक बेहतरीन और सिंपल सा स्ट्रेटजीज बताने वाला हूं, जो कि काफी सारे लोग इस स्ट्रेटजीज को यूज करते हैं और आप इस स्ट्रेटजीज को थोड़ा बहुत चाहो तो मॉडिफाई भी कर सकते हो। इस स्ट्रेटजीज को आप किसी भी इंडेक्स या फिर स्टॉक्स के अंदर अप्लाई करके मार्केट को एनालाइज कर सकते हो। और इस स्ट्रेटजीज की खास बात यह है कि इसमें आपको प्रॉपर एंट्री, स्टॉप लॉस और टारगेट, ये तीनों चीजें पता चल जाती हैं। तो आइए सीखते हैं कि कैसे ये स्ट्रेटजीज वर्क करेगा और क्या है ये स्ट्रेटजीज। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे धन को लॉगिन कर लिया है। कोई भी आप स्टॉक्स का चार्ट ओपन कर लो या फिर इंडेक्स का चार्ट ओपन कर लो, जिसमें भी आप ट्रेड करना चाहते हो। Let's say example के लिए मैंने निफ्टी फिफ्टी का चार्ट ओपन कर लिया एंड सबसे पहला काम आपको यहाँ पे टाइम फ्रेम को चेंज कर लेना है। तो यहाँ पे मैंने पंद्रह मिनट का टाइम फ्रेम ओपन कर लिया है एंड सबसे पहले हम लोग समझ लेते हैं कि ये स्ट्रेटजीज है क्या और इसको कैसे अप्लाई करना है किसी भी स्टॉक्स या इंडेक्स के अंदर। स्ट्रेटजीज बहुत ही सिंपल सा है। जैसे ही आपका मार्केट ओपन होता है नौ पंद्रह पर, मार्केट ओपन होने के बाद आपको कोई छेड़खानी नहीं करनी है। सबसे पहला कैंडल आपको बनने देना है। ये कैंडल्स आपका बुलिश या बेरिश कुछ भी बन सकता है। पहला कैंडल जैसे ही आपका बन जाता है, इसके हाई और लो, हाई और लो को मार्क कर लेना है। इसके बाद आपको अगले कैंडल्स को वेट करना है, मतलब अगला कोई भी कैंडल, तीसरा, चौथा, पांचवा, पूरे दिन में जहां पे भी इसका अगर हाई ब्रेक होता है या फिर इसका लो ब्रेक होता है, उस डायरेक्शंस में आपको अपने ट्रेड इनिशिएट करना चाहिए। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए ये स्ट्रेटजीज ऐसा नहीं बोल रहा हूं कि हंड्रेड परसेंट वर्क करेगा, लेकिन इसकी एक्यूरेसी काफी ठीक ठाक है, तो इसलिए मैं आप लोगों को यहाँ पे शेयर कर रहा हूँ। देखिए पंद्रह मिनट का कैंडल बनने देना है, हाई और लो मार्क कर लेना है। इसके बाद पूरे दिन में जहां पे भी ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन होगा, अगर ऊपर की तरफ मार्केट निकल रहा है तो आपको बुलिश ट्रेड बनाना है, अगर नीचे की तरफ ट्रेड निकल रहा है तो आपको बेरिश ट्रेड बनाना है। तो सबसे पहला तो आपको एंट्री पता चल गया कि हाई के पास अगर ब्रेक करता है तो आपका यहाँ पे बन जाता है एंट्री, या फिर नीचे की तरफ अगर ब्रेक करता है तो यहाँ पे हमारा बन जाता है एंट्री। अब हम लोगों को स्टॉप लॉस और टारगेट कहाँ पे रखना है, ध्यान से समझिएगा। अगर यहाँ पे हाई को ब्रेक करता है ऊपर की तरफ तो आपको स्टॉप लॉस, ये जो पहला कैंडल है पंद्रह मिनट का, इसके नीचे थोड़ा सा बफर दे करके यहाँ पे आपका एसएल लग जाएगा। यानी कि जैसे ही आपका ब्रेक देता है ऊपर की तरफ, आपने अपना एंट्री बनाया, सबसे पहला काम आपको अपना स्टॉप लॉस लगा करके रेडी रखना है सिस्टम के ऊपर। तो ये हमारा हो गया स्टॉप लॉस। अगर वहीं पे नीचे की तरफ ब्रेक करता है तो आपका स्टॉप लॉस कहाँ हो जाएगा, इस कैंडल के हाई के थोड़ा सा ऊपर, यहाँ हमारा एसएल हो जाएगा। तो आपको ये चीज पता चल गया कि आपको एंट्री कहाँ पे करना है और आपका स्टॉप लॉस कहाँ पे होगा। अब आपका टारगेट क्या होगा, ध्यान से समझिएगा। ये जो आपका पंद्रह मिनट का कैंडल है स्टार्टिंग का, मॉर्निंग का, ये अगर मान लो कि एक्स है, जितना भी है आपको टू मतलब दो गुना का आपको यहाँ पे टारगेट लेना है। यानी कि अगर नीचे की तरफ ब्रेक करता है तो आपको लगभग यहाँ तक, यानी कि टू एक्स आपको टारगेट लेकर के चलना है। और अगर ऊपर की तरफ ब्रेक करता है तो आपको यहाँ पे टू एक्स का टारगेट ऊपर के डायरेक्शंस में लेना है। अब आपको यहाँ पे पता चल गया कि प्रॉपर आपका टारगेट क्या होगा। ठीक है, ये आपका टारगेट हो जाएगा ऊपर की तरफ टारगेट ये हो जाएगा। तो इस तरह से आपको अपना एंट्री, स्टॉप लॉस और टारगेट बनाना है। इस स्ट्रेटजी के अंदर आपको पूरे दिन में सिर्फ एक ही ट्रेड लेना है, बार बार आपको ओवर ट्रेड नहीं करना है। मतलब पहली बार पहला कैंडल बनेगा, उसका हाई लो ब्रेक करता है तभी आपको एंट्री करना है। अगर इसके बीच मार्केट रहता है तो आपको यहाँ पे बार बार जबरदस्ती छेड़खानी नहीं करनी है, जबरदस्ती नहीं घुसना है, क्योंकि मार्केट साइडवेज है, वैसे ही आपका पैसा लॉस होगा। अगर आप ऑप्शंस में कर रहे हो तो डेफिनेटली आपका टाइम डीके की वजह से और भी ज्यादा नुकसान होगा। इसलिए आपको मोमेंटम को ट्रेड करना चाहिए, जैसे ही ब्रेकआउट दे या ब्रेकडाउन दे तब आपको यहाँ पे एंट्री करना है। चलिए अब हम लोग यहाँ पे समझते हैं कि कैसे ये स्ट्रेटजी लाइव मार्केट के अंदर वर्क करेगा। तो अभी आप यहाँ पर चार्ट देख सकते हो, कोई भी चार्ट आप उठा करके देख लेना। लेट से यहाँ पे 22 तारीख का ये हमारा चार्ट है। अब इसके अंदर किस तरह से आपको ट्रेड करना चाहिए, देखिए पहला कैंडल हमारा ये ग्रीन वाला है, इसका हमने हाई मार्क कर लिया, इसका हमने लो मार्क कर लिया, ये हमारा लो है और ये हमारा हाई है। अब आपने देखा कि यहाँ पे दूसरा कैंडल यही आसपास रहा, यहाँ पर थोड़ा सा ब्रेकआउट भी दिया है, आप यहाँ पर भी चाहो तो एंट्री कर सकते हो, लेकिन इंस्टेंट हमारा रेड कैंडल बन गया, यहाँ पे हमारा प्रॉपर एंट्री दिखा रहा है। तो ये वाले कैंडल के अंदर हमारा क्या हो जाएगा, एंट्री हो जाएगा। स्टॉप लॉस हमारे इस कैंडल के लो के नीचे हो जाएगा, तो ये हमारा स्टॉप लॉस हो गया। अब आपको इसको राइड करना है दो गुना तक, यानी कि हमारा अगर ये एक्स है, ये वाला हमारा अगर स्टॉप लॉस एक्स है, तो हम ऊपर की तरफ टारगेट लगभग यहाँ तक यानी कि टू एक्स लेकर के चलेंगे, ये हमारा हो जाएगा टारगेट। तो इस तरह से आपको यहाँ पे मार्केट के अंदर काम करना है। अब यहाँ पे और भी बैक टेस्ट करके देख सकते हो। और हाँ, इस स्ट्रेटजीज को यूज उस दिन मत करना जिस दिन कोई इवेंट हो, जैसे कि कोविड वाला सिचुएशन हो सकता है, या फिर कोई बजट वाला दिन हो सकता है, इलेक्शंस वाला दिन हो सकता है, कोई भी डिफाइंड या अनडिफाइंड इवेंट हो, उस दिन आपको इस स्ट्रेटजीज को अप्लाई नहीं करना है। दूसरा चीज, कभी भी अगर आप देख रहे हो कि मार्केट में बहुत ज्यादा पैनिक क्रिएट हो रहा है, मार्केट बहुत ज्यादा डाउन जा रहा है, बहुत ज्यादा अप जा रहा है, या फिर ऐसे सिचुएशन जिस दिन बहुत ज्यादा न्यूज खराब आ रहा हो या बहुत ज्यादा अच्छा न्यूज आ रहा हो किसी स्टॉक्स के पर्टिकुलर, या फिर किसी मार्केट को लेकर के, या फिर ग्लोबल लेवल पे अगर कोई खास न्यूज आ रहा है जिसकी वजह से मार्केट में बहुत ज्यादा प्रभाव पड़ता है, कोई रेपो रेट घट रहा है, बढ़ रहा है, या कोई भी ऐसा न्यूज जिसकी वजह से मार्केट में बहुत बड़ा इंपैक्ट पड़ सकता है, वार हो सकता है, तो इन सब टाइम पे आपको यहाँ पे उथल पुथल देखने को मिल सकता है। मतलब आ, हो सकता है कि मार्केट बुलिश जा रहा था, आपने ट्रेड ले लिया, लेकिन इंस्टेंट आपका एक ही दो कैंडल के अंदर बहुत बड़ा बेरिश या बहुत बड़ा बड़ा बुलिश आपको देखने को मिल सकता है। तो डिपेंड करता है कि न्यूज वगैरह कैसा आया है, उस दिन आपको अप्लाई नहीं करना। नॉर्मल जो डे रहता है, बाकी के जो दिन रहते हैं उनमें आप इस स्ट्रेटजीज को अप्लाई कर सकते हो। जैसे ये इस वाले दिन देखिए, ये वाले दिन क्या हुआ था, गौतम अडानी वाला जो केस आया, जो रिश्वत देने वाला जो न्यूज आया था, बहुत बड़ा न्यूज है, तो वो यहाँ पर देख सकते हैं कोर्ट की तरफ से जजमेंट आया था। तो यहाँ पर देखिए मार्केट क्या था, पंद्रह मिनट के कैंडल का हाई ब्रेक किया, ऊपर की तरफ ठीक ठाक जा रहा था, लेकिन अचानक से सडनली क्या हुआ, मार्केट में बहुत बड़ा फॉल देखने को मिला। और यहाँ पर जो लोग भी ट्रेड किए होंगे काफी ज्यादा मतलब फंस गए होंगे, यहाँ पे बुलिश ट्रेड लिए होंगे, लेकिन इनका ट्रेड पूरी तरह से बर्बाद हो गया और जो लोग होल्ड किए होंगे अगर स्टॉप लॉस नहीं लगाए होंगे उनका तो फिर बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ होगा। तो कभी भी अगर आप ट्रेड करते हैं तो आपको स्टॉप लॉस भी प्रॉपर लगा करके रखना चाहिए। बाकी आप बैक टेस्ट करके देख सकते हो नॉर्मल डे में, जरूरी नहीं है कि ये हंड्रेड परसेंट वर्क करेगा, किसी किसी दिन वर्क नहीं भी करता है। जैसे कि यहाँ पर अठारह तारीख को देखेंगे, ये पंद्रह मिनट का कैंडल है, लो ब्रेक किया, यहाँ पर आपने एंट्री बनाया, आपका दो गुना का टारगेट नीचे की तरफ नहीं दिया और पूरे दिन मार्केट यहाँ पर फंसा करके रखा, यानी कि ना आपको प्रॉफिट हुआ ना लॉस हुआ, साइडवेज हो गया पूरी तरह से मार्केट। तो ऐसे दिन में आपको बच के रहना है। बाकी आप यहाँ पर कुछ कुछ दिन देख सकते हो, जैसे ये वाला यहाँ पर ध्यान दीजिए, तेरह तारीख का ये हमारा हाई है, ये हमारा लो है, यहाँ पे हमारा एंट्री बन रहा है, ये हमारा एसएल हो जाता और नीचे की तरफ इसका दो गुना आप यहाँ पे टारगेट, मतलब यहाँ आसपास में आपका टारगेट अजीब हो जाता। तो इस तरह से आप यहाँ पर भी देख सकते हो और भी बैक टेस्ट करके देखिए, जैसे कि बारह तारीख का देखिए, ये हमारा हाई है, ये हमारा लो है, इसके नीचे हमारा एंट्री बन जाता है और हमारा स्टॉप लॉस यहाँ आसपास में लग जाएगा जो कि हिट नहीं हुआ है, और नीचे की तरफ आप यहाँ पर देख सकते हो हमारा टारगेट ऑटोमेटिक यहाँ पर हिट हो जाता। या फिर दूसरा ऑप्शन आप ये भी कर सकते हो कि अगर आपको पूरे लंबे राइड करने हैं, आपको बड़ा प्रॉफिट चाहिए या बड़ा टारगेट चाहिए, तो आप इसके लिए क्या कर सकते हो, ट्रेलिंग स्टॉप लॉस को यूज कर सकते हो। ट्रेलिंग स्टॉप लॉस क्या होता है, कैसे काम करता है, इसके बारे में मैंने एक डिटेल वीडियो में बनाया हुआ है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, चेकआउट कर लीजिएगा। ट्रेलिंग मतलब सिंपल सा ये है कि आपका ये एंट्री बन गया, ठीक है, एंट्री हो गया तो आप जैसे यहाँ पे हमारा एसएल लगा हुआ है, आपका मार्केट अगर यहाँ आसपास में आ गया तो आपको लगता है कि मार्केट और भी ज्यादा गिरेगा, तो आप यहाँ पे प्रॉफिट बुक मत करिए, अपने स्टॉप लॉस को बढ़ा करके यहाँ पर कर दीजिए, ताकि अगर मार्केट आपके अगेंस्ट अगर वापस जाए तो आपको प्रॉफिट भी ना हो, लॉस भी ना हो। इसके बाद अगर आपको लगता है कि मार्केट और नीचे जाएगा तो आप अपने स्टॉप लॉस को यहाँ पर ला करके ट्रेल कर सकते हो, जिससे आपका प्रॉफिट थोड़ा बहुत यहाँ से यहाँ तक का फिक्स हो जाएगा। तो इस तरह से आप अपने प्रॉफिट को प्रोटेक्ट करते हुए ट्रेलिंग स्टॉप लॉस को यूज कर सकते हो। आई होप आप लोगों को यहाँ तक अच्छे से समझ में आ गया होगा। चलिए अब हम लोग यहाँ पे समझते हैं कि इसके अंदर रिस्क क्या होता है। अगर आप इस स्ट्रेटजीज को यूज करते हो तो आपको अपना रिस्क फैक्टर पता होना चाहिए। जैसे कि अगर आप कोई भी दिन देख लीजिए, अगर ये 22 तारीख का कैंडल देखेंगे हम, तो यहाँ पर मैं आपको समझा देता हूँ कि कब आपको ट्रेड नहीं लेना है इस स्ट्रेटजीज के अंदर। यहाँ पर देखिए हमारा हाई है, ये हमारा लो है, यहाँ पर आपका एंट्री बन जा रहा है, यहाँ आपने एंट्री तो कर लिया, लेकिन स्टॉप लॉस को आप पहले कैलकुलेट करके देखो कि अगर यहाँ पर आपने एंट्री करा, यहाँ से अगर मार्केट गिरते गिरते यहाँ तक आ जाता है और आपका एसएल खाता है तो आपको कितना लॉस होगा, और वो लॉस आपका पॉकेट अलाउ करना चाहिए। अगर आपका पॉकेट अलाउ नहीं कर रहा है, आपका बजट नहीं है उतना ज्यादा लॉस झेलने का। अगर देखिए शुरुआत में जो मॉर्निंग में मार्केट जब ओपन होता है तो पहला कैंडल हो सकता है बहुत बड़ा बन जाए, और उस कैंडल के ऊपर अगर आप एंट्री कर रहे हो तो आपको स्टॉप लॉस कहाँ लगाना पड़ेगा, उस कैंडल के लो के नीचे। मतलब बहुत बड़ा कैंडल अगर हो जाता है तो वहां पे आपके लॉस यानी कि आपके रिस्क बहुत बड़े हो जाते हैं। तो ऐसे सिचुएशंस में आपको ट्रेड नहीं लेना है अगर आपका पॉकेट अलाउ नहीं कर रहा है। उसी तरह से अगर मान लो कि मार्केट अगर नीचे की तरफ आता तो आपका स्टॉप लॉस यहाँ पर हो जाता, और आपका एंट्री यहाँ पर हो जाता, तो इस केस में क्या होगा, आपका स्टॉप लॉस इतना बड़ा हो रहा है, अगर इस स्टॉप लॉस को आप बियर कर सकते हो तो डेफिनेटली आपको ट्रेड में एंटर करना चाहिए, अदरवाइज आपको ऐसे ट्रेड में एंटर नहीं करना चाहिए। इसका सिंपल सा मतलब है आपको अपना रिस्क मैनेजमेंट करने आना चाहिए, आप अपना रिस्क मैनेज करके चलिए। और इसके अलावा आपको पोजीशन साइजिंग भी मेंटेन करना पड़ेगा। ऐसा नहीं कि यहाँ पर आपका एंट्री मिल रहा है, यहाँ पर आपका स्टॉप लॉस है तो आप बहुत ज्यादा हैवी क्वांटिटी में ट्रेड कर लिए। आपको सिर्फ उतने ही क्वांटिटी में ट्रेड करना है जितना आपका पॉकेट अलाउ कर रहा है। मतलब बेसिकली आपको रिस्क मैनेजमेंट, पोजीशन साइजिंग, ये दो चीजें यहाँ पे मेंटेन करके रखना पड़ेगा। तो दोस्तों आई होप आप लोगों को इस स्ट्रेटेजी के अंदर सब कुछ अच्छे समझ में आ गया होगा। बाकी अगर आप इस स्ट्रेटेजी को यूज करते हैं तो आपको एक्यूरेसी थोड़ा बहुत अच्छा देखने को मिलेगा, लेकिन ऐसा नहीं है कि आपको यहाँ पे डेली प्रॉफिट होगा इस स्ट्रेटेजी को यूज करके। इसके अलावा 100% जैसी मार्केट के अंदर कोई भी चीज नहीं होती है, यानी कि ये 100% वर्क बिल्कुल भी नहीं करेगा, बहुत बार ये फेल भी करेगा, जैसा कि मैंने आप लोगों को यहाँ पे कुछ एग्जाम्पल के रूप में दिखाया था। तो दोस्तों मुझे पूरा उम्मीद है कि आज का वीडियो आपको जरूर पसंद आएगा। वीडियो पसंद है तो लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो से रिलेटेड कोई भी डाउट, कोई भी कंफ्यूजन है तो नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएगा। और अगर आप ऑप्शन ट्रेडिंग के बारे में सीखना चाहते हैं बेसिक से लेकर के Advance तक, तो आप मेरा ये वाला PDF Notes यूज कर सकते हो। इस नोट्स का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट में मिल जाएगा, आप वहां से इस नोट्स को पढ़ करके आप सीख सकते हो ऑप्शन ट्रेडिंग के बारे में। तो चलिए फिलहाल अभी के लिए इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए Jai Hind, Jai Bharat.